सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। Welcome to my channel 47 gaming hub. So guys, Minecraft के आज के इस एपिसोड में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। सो गाइस, पिछले एपिसोड में हमने वो चीज़ कर दिखाई जो शायद बहुत ही अमेजिंग थी। यस गाइस, हमने बना लिया था नीदर पोर्टल। मैं कभी-कभी उसको एंड पोर्टल भी बोल देता हूँ, पर मुझे बाद में समझ आया एंड पोर्टल तो एक अलग ही चीज़ है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि हमने पिछली बार क्या बनाया था। सो ये थी गाइस उसकी सीढ़ियाँ से चल भाई नीचे चल पड़। सो ये था गाइस वो नीदर पोर्टल। सो गाइस, इसमें से बड़ी ही अजीब आवाज़ें आ रही थी और मैंने आपको अंदर जाकर भी बताया था, पर गाइस मैंने ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं किया क्योंकि उसका एक मेन कारण था और वो थी मेरा ये सूट। सो यस गाइस, ये देखिए मेरा अभी सूट सिर्फ आयरन का है। मुझे अभी डायमंड या कम से कम भी गोल्ड का सूट चाहिए जो एन्चेंटेड या अपग्रेडेड हो, तभी गाइस कुछ फ़ायदा है, वरना वहाँ जाकर कोई फ़ायदा नहीं। अगर मैं कहीं मर मुर गया वहाँ की सोल्जर से या किसी से, फिर बड़ी तगड़ी गंदी मौत होगी मेरी गाइस, तो वो मैं बिल्कुल नहीं चाहता। तो अभी पहले मैं खाना खा लेता हूँ। कौन सी चेस्ट में है? एक तो गाइस यहाँ चेस्ट इतनी हो गई हैं। सो यस, मैंने कुक्ड चिकन रख लिया था क्योंकि पिछले एपिसोड में खाने की बहुत तंगी हो गई थी, तो इस बार मैंने कुक्ड चिकन पहले ही लिया था। चलो पहले इसे खा लेते हैं। खच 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 खच, खा ले खा ले भैया। ओके, अभी तक इतनी हेल्थ हमारी बहुत है। सो ओके गाइस, आज हम करने जा रहे हैं बड़ा ही मज़ेदार काम। तो गाइस पिछले एपिसोड में आपको पता ही होगा कैसे मुझे फूड की बड़ी किल्लत पड़ चुकी थी। ओह, you can only sleep at night. Okay, तो फूड की, ओह एक तो भैया अब रात होने वाली है, हम सुबह ही काम शुरू करेंगे, पर मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो यस गाइस, फूड की हमें बहुत ही बड़ी किल्लत पड़ गई। तो सो ठीक है गाइस, आज हम उस किल्लत को यानी कि उस कमी को दूर करेंगे। आज हम अपना पर्सनल फार्म बनाएंगे, वो भी यहाँ एकदम हमारे घर के साइड में। सो चलिए पहले सो जाते हैं, कल सुबह शुरुआत करेंगे उस बड़े ऐतिहासिक फार्म की। सो आप देखकर हैरान हो जाओगे गाइस, वो इतना बड़ा फार्म है। सो ओके, अभी हम सो जाते हैं। सो सो ओके गाइस, सुबह हो चुकी है और मैं वापस आ चुका हूँ अपने फार्म के उस ऐतिहासिक काम को करने के लिए। सो चलिए पहले हम अंदर चलते हैं और अपनी एक पिकैक्स गाइस हमें चाहिए, और वो गंदी सी पिकैक्स यार आयरन की पिकैक्स मेरे पास थी, पर अब वो मुझे पता नहीं है मेरी कहाँ है, क्या पता टू, हाँ ये रही गाइस। आयरन की पिकैक्स किस लिए चाहिए मैं आपको अभी बता देता हूँ। एक तो आयरन की पिकैक्स गाइस काम बहुत ही जल्द करती है।
सो ओके, तो हम अपने साथ ले चलते हैं इन ब्रिक वॉल्स को। सो, अब मैं बनाने वाला हूँ फेंस गाइस, मतलब कि फेंस बनानी बहुत ज़रूरी है, नहीं तो कल कोई ऐरा गैरा। अरे है कैसे हो भैया जी? ये गाइस ट्रेडर है, मैंने इससे पिछली बार ट्रेड करने की कोशिश की थी पर ये भैया अपना लामा यहाँ छोड़ के कहीं चला गया था, तो मैंने अब इससे पंगे लेना छोड़ दिया है। मैं अब गाइस, अरे भैया ढूंढता जा रहा हूँ। सो ओके गाइस, यहाँ से हम अपना नींव पत्थर रख देते हैं। सो ओके गाइस, मैं गाइस तीन ब्लॉक्स तोड़ूंगा क्योंकि फिर उनके बीच में हम लगा देंगे अपना एक गेट। सो ओके गाइस, यहाँ से मैंने इसको ऐसे तोड़ दिया है और उस साइड से मैं लगाना शुरू करूँगा अपनी इन फेंस को। मैं इनको यहाँ ले आता हूँ। पानी में रहने के गाइस अपने ही खतरे हैं, वो आप देख सकते हो कैसे ये गंदे से जानवर मुझे मारने के लिए आ रहे हैं। सो चलिए गाइस, मैं इन्हें लगाना शुरू कर देता हूँ। सो ये यार, ये भी पंगा ही है। तो ओ यार, अब एक तो बारिश शुरू हो गई गाइस। सो अभी मैं इस काम को नहीं कर सकता क्योंकि बारिश में ये सभी बाहर आ सकते हैं और इन्होंने मुझे यहाँ घूमते हुए देख लिया तो फिर लेने के देने पड़ जाएंगे। पर चलो फिर भी मैं देखता हूँ अगर मुझसे ये काम हो जाए। सो ओके, मैं यहाँ से भी इसको स्टार्ट कर देता हूँ। ओके गाइस, मैं वापस आ चुका हूँ इस पूरी जगह को कंप्लीट करके। सो गाइस, मैंने बड़ी ही मेहनत से इसको बनाया है और इसको ऐसे लेवल सा भी नीचे से कर दिया है क्योंकि हमें बड़ा ही तगड़ा फार्म बनाना है। गाइस, मैं इतना ही एक्सटेंड कर सका क्योंकि मेरे पास फेंस इतनी ही थी। अगर फ्यूचर में हम और फेंस बनाएंगे तो इसको और पीछे तक ले जाएंगे और वो और वहाँ जो ये राक्षस से रह रहे हैं उन-, उनका साम्राज्य भी हम अपने अंडर कर लेंगे। सो चलिए गाइस, अब अगले पड़ाव पर चलते हैं। इसके कुछ लेवल्स हैं, मुझे पता है गाइस। अरे खुल जा यार, प्रेशर प्लेट्स लगाने का भी कोई फ़ायदा नहीं है यार। तो चलो वन टू थ्री गो। <laughs> यहाँ अब हो गया बड़ी आसानी से। ओके, अब हमें चाहिए डर्ट। सो डर्ट किसके लिए चाहिए? क्योंकि गाइस जो वीट होती है हमारी वो डर्ट पर ही उगती है। सो गाइस मैं वीट को तो खाऊंगा नहीं, तो इसके लिए मुझे ब्रेड भी चाहिए। सो ओके गाइस, अब मैं लगाना कर शुरू कर देता हूँ यहाँ वीट। सो ओके, मैं उधर से ऐसे वीट लगाना शुरू करूँगा, आपको आप देखिए अभी ये हुई ना कुछ बात। सो यस गाइस, मैं ऐसे ही वीट लगाऊंगा, मतलब वीट नहीं, अभी तो मैं डर्ट ही लगा रहा हूँ। वीट तो हम इस पर बाद में लगाएंगे, उसके भी हमें सीड्स कलेक्ट करने लाने पड़ेंगे जंगल से। सो मुझे लगता नहीं है कि ये दो से ज़्यादा रोज़ बना पाएगी गाइस। हमें बीच में पानी छोड़ना है क्योंकि ऐसे जल्दी से जल्द और बहुत ही तेज़ी से वीट उगती है। ओके, सो मुझे तो लगता है गाइस ये एक ही, एक और या फिर एक और आधी रो और बना सकती है, उससे ज़्यादा इसका दम नहीं है। अरे यार ये देखो इसको, इसको मज़े देखो। सो ओके, हमारी बहुत ही तगड़ी लाइन हो चुकी है। मेरा खाना भी ख़त्म हो गया, मेरी आयरन पिकेक्स भी ख़त्म हो गई, क्योंकि गाइस ये देख सकते हो कोबल स्टोन मेरे पास जितना था वो तो मैंने लगा दिया, पर मुझे और लाना पड़ा कोबल स्टोन। सो ओके, बस ये एक लाइन कंप्लीट हो जाए फिर हम बाद में अपना बाकी का काम करते हैं। और ये भैया यहाँ लग। सो ओके गाइस, ये लास्ट रो है और ये भी मुझे लगता है कि कंप्लीट हो जाएगी। सो देखते हैं कि होती है या नहीं। और नहीं यार, थोड़े से ही ब्लॉक्स रहते हैं गाइस। मैं अंदर जाके देखता हूँ अपनी चेस्ट में, क्या पता मेरे पास थोड़े से ब्लॉक्स पड़े हों। एक तो गाइस मैंने अपने घर में हर जगह ही पानी बिछा लिया है और इससे चलने में भी बड़ी दिक्कत आती है आजकल। सो ओके, यहाँ मेरे पास कोई भी डॉट नहीं है। मेरे पास यहाँ ग्रेनाइट, ओके ग्रेनाइट है, पर मुझे नहीं लगता, हाँ ये थोड़े से बच गए तो मैं ले आया था। ग्रेनाइट का कोई यूज़ नहीं है गाइस। और शट अप, यहाँ नहीं है वो। सो चलो अब हम इतना नहीं करेंगे। शायद बाहर रात हो चुकी है। यस गाइस, बाहर रात हो चुकी है। अब हम जाते हैं सो। वेलकम बैक गाइस, एक सुहानी सुबह फिर से माइनक्राफ्ट में। आप, आपकी तो ये अभी दूसरी ही सुबह है, पर मेरी पाँचवीं छठवीं है, क्योंकि इसको बनाने में सच में मेरी हालत ख़राब हो चुकी थी। सो चलिए गाइस, अब हम जाने वाले हैं अपने लिए सीड्स ढूंढने, क्योंकि गाइस सीड से ही वीट उगेगी और वीट से हमें खाना मिलेगा। खाना मतलब कि ब्रेड। अरे यार खाने से याद आया, मैं अपना खाना लेके जाना तो भूल ही गया। अगर वो नहीं लेके गए तो बीच में ही हालत ख़राब हो सकती है। सो कि मेरे पास ज़्यादा वैसे खाना है नहीं, मैं बीच में शिकार को, अरे यार अब ये फिर से पंगा। सो चलो एक साथ, हाँ आ, यहाँ नहीं है जी, हाँ ये रहा वो मेरा खाना। अरे पफी तुझे नहीं लेके जा सकते यार। पफी भी गाइस समझता नहीं है हमारी बातें, क्या करें, ये खुद भाव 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 करता रहता है। गाइस हम अपने घर के आसपास के सीड्स नहीं ख़त्म करेंगे, क्योंकि ऐसे हरियाली बड़ी रहती है। मैंने इनको ऐसे देखो, इनकी कटिंग कर दी थी गाइस मैंने। अगर आपको ये कटिंग अच्छी लगी है तो इस वीडियो को अभी लाइक कर दीजिएगा। तो चलो देखते हैं मुझे सीड्स मिलते हैं कि नहीं। अरे यार भैया सीड्स कलेक्ट करने भी गाइस बड़े ही मुश्किल हैं, मतलब कि किसी में से गाइस निकल ही नहीं रहे हैं सीड्स। और मैं सोच रहा था, अरे यार कहीं से तो आ जा। सो चलो यार अब दूर कहीं चलते हैं।
अरे भैया ये देखो, ये इन्होंने यहाँ गाइस अपनी वो लगाई हुई है, महफिल लगाई हुई है। मुझे तो लगता है यहाँ अंताक्षरी खेल रहे हैं सभी पानी में मिलकर। पर अब मेरे लिए दिक्कत हो सकती है क्योंकि बारिश शुरू हो चुकी है। सो अभी मैं ज़्यादा दूर नहीं गया हूँ, मैं भी अपने घर से और ज़्यादा दूर आऊँगा, मतलब कि जाऊँगा जहाँ मुझे और अच्छे अच्छे सीड्स मिल सकें। ओके, तो वहाँ एक गुफा भी है, हम उसे भी कहीं कभी एक्सप्लोर करेंगे, पर अब मेरा बिल्कुल मन नहीं है। तो मैं तो बस गाइस ये ढूंढ रहा हूँ कि कहाँ मुझे थोड़े से ऐसे आ, ये मिल गए यार। गाइस मुझे तो लगता है मुझे आज सीड्स मिलेंगे ही नहीं, पर उससे पहले मैं ये फ्लावर्स ले लेता हूँ गाइस, क्योंकि अपने घर को सजाना भी उतना ही ज़रूरी है। ये हुई ना कुछ बात गाइस। ओके ओके, सो चलिए गाइस अब मैं यहाँ से फ्लावर्स प्लस सीड्स कलेक्ट करने शुरू कर देता हूँ। सो ओके गाइस, मैं अपना सारा काम ख़त्म करके वापस से घर आ चुका हूँ और घर आते आते मेरी एक फूड की हेल्थ फिर से कम हो गई। मतलब कि गाइस मेरा बंदा इतना ज़्यादा खाना खाता है ना, आप विश्वास नहीं करोगे। पर मुझे 42 सीड्स, ये 16 अलग से फूल और 9 ये मिल चुके हैं। मतलब कि गाइस मैंने सीड्स और ये सब कुछ अपने हाथ से, इन्हीं हाथों से, ये देख रहे हो आप यहाँ, ओके मैं अभी आपको दिखाता हूँ, ये हाथ, हाँ जो भी हिला, इन्हीं हाथों से तोड़े हैं गाइस। मतलब कि मेरा तेल निकल गया, मैंने बीच रास्ते में ही ऐसे, मतलब कि अरे यार लग जा, ओह शिट मैन, मुझे अभी याद आया एक चीज़ और चाहिए गाइस। मतलब कि यार पंगे कम नहीं है हमारी ज़िंदगी में, मतलब कि ऐसे थोड़ा ना यार काम होते हैं। ये हमें स्टिक्स यहाँ है, डायमंड। ओ हाँ, मैं आपको एक चीज़ बताना भूल गया गाइस, मैं फिर से माइनिंग पर गया था और मुझे ये 3 डायमंड और ये कुछ लैपिस लजूली, हाँ मुझे इसका नाम चेता याद हो गया है, मतलब कि लैपिस लजूली, मुझे इसका यूज़ ज़रूर बताइएगा गाइस। मैं डायमंड का तो मुझे यूज़ पता ही है, पर मुझे लैपिस लजूली, हाँ गाइस इसका ज़रूर आप मुझे वो बताइएगा यूज़। सो ओके, तो यहाँ हो होई ये चीज़, अरे यार मतलब कि अभी यार अभी हमें फिर से अब सिर्फ एक प्लैंक तोड़ कर लाना है। मैं तो कह ओके गाइस अभी मेरा दिमाग कुछ अलग तरीके से चला है। मतलब कि हम इतनी मेहनत कि घर से बाहर क्यों जाएं जब घर में ही एक प्लैंक मिल जाएगा। जी हाँ गाइस, मैं इस प्लैंक को बाद में खुद ही भर दूंगा। सो ओके, तो ये हो गई यहाँ, ये यहाँ, और अब हम बना लेंगे एक हो। सो ओके गाइस, एक हो बन चुकी है। सो अभी हम चलते हैं सीधा इनको अपने फार्म पर लेकर। सो चलिए गाइस, अब मैं इसको ऐसे कर देता हूँ क्योंकि यार तेरा बहुत ही ज़्यादा काम है। सो ओके गाइस, अब मैं इस रो में सीड लगाने शुरू कर देता हूँ। ओके लग जा लग जा लग जा। सो देख रहे हो इसको, इस वाले ब्लॉक को तो पानी भी मिल चुका है। सो ओके गाइस, अभी हम इसको और ज़्यादा कलेक्ट करेंगे। अरे यार जी हाँ, अब हम ऐसे अपने खाने के ऊपर नहीं चल सकते गाइस। सो ओके, मैं अभी ऐसे ही सभी कर देता हूँ। ओके गाइस, मेरा ये फार्म तैयार हो चुका है। मेरे सभी सीड्स यूज़ हो चुके हैं और वो सीड्स यहाँ तक ही पहुँच पाए। पर मुझे पता है जैसे जैसे ये वीट बड़ी होगी और मैं इनको और बनाऊंगा तो इसमें से मुझे वीट प्लस सीड्स भी मिलेंगे और मेरी ये होई की हेल्थ भी कम हो चुकी है। सो ये फूल यहाँ नहीं लगेंगे, पर मुझे इसके लिए डर्ट लानी पड़ेगी। डर्ट की भी कमी है गाइस। और हाँ, मैंने वो आखिरी लाइन भी फिल कर दी थी। सो चलिए, और हाँ आज के एपिसोड में इतना ही नहीं, हम एक और चीज़ करने वाले हैं। सो ओके गाइस, आज के इस एपिसोड में सिर्फ एक फार्म नहीं था, उसमें एक और चीज़ थी। वो चीज़ मैं आपको सीधा बना के बताऊंगा, ना कि बोलकर। सो उसके लिए हमें चाहिए ऑब्सीडियन, ये डायमंड और ये कुछ और डायमंड, और यहाँ से हमें जितना सामान चाहिए था वो पूरा हो चुका है। अब हम सीधे चलते हैं ऊपर। ऊपर से हम लेंगे ये शुगर केन, ये लेदर, ये भी, और अब हम बनाएंगे पेपर। जी हाँ गाइस, थ्री पेपर्स मैं बना लिए। ओहो सॉरी, ये गलती से नाइन बन चुके हैं, पर बुक हमें एक ही बनानी है जिसका कि मुझे अंदाज़ा है। और इनमें से जो हम अब चीज़ बनाएंगे वो है पिंक डाई, रेड डाई या फिर एन्चांटमेंट टेबल, और वो है enchantment table. So okay guys, यही था आपका ये आज का सरप्राइज। मैंने आपको बताया नहीं शुरू में, पर चलो कोई बात नहीं, इसको हम रख देते हैं यहाँ पे। देख सकते हो गाइस, ओह अरे भैया तो दे आप देख ही सकते हो गाइस कितना ओपी लग रहा है ये, मतलब कि तबाही मचा दी इसने। इसकी देखने में ही लुक कितनी कितनी तगड़ी है गाइस। बस दे आप दिखाता हूँ। हाँ इंचार्टमेंट यहाँ मैं अपने जैसे औजार रखूँगा, पर यहाँ मुझे एक एलिमेंट चाहिए गाइस, अभी मुझे एलिमेंट नहीं मिला है। सो आप मुझे ज़रूर बताना कि यहाँ कौन सा एलिमेंट चाहिए, तो मैं उसके बारे में थोड़ी सी रिसर्च करके फिर उसको माइन करने और या फिर ढूंढने चलेंगे। सो चलिए गाइस आज के इस एपिसोड में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले एपिसोड में। अगर आपको ये एपिसोड पसंद आया है तो इस एपिसोड को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपना रिव्यू नीचे कमेंट सेक्शन में, अरे यार बोलने दे भाई थंडरस्टॉर्म, और हाँ अपना रिव्यू नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। तो चलिए गाइस आज के एपिसोड में इतना ही, मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए गुड नाइट। अरे हाँ गुड नाइट और गुड बाय।